आपके लिए क्वालिटी लाइफ क्या है? आपके मन की गुणवत्ता तैयार हो जाए, ऐसी गुणवत्ता जो हमेशा तेज, ताज़ा, फ्रेश देख सकती है। तेज है यानी जो दो के पार है, फ्रेश है, ताज़ा है, आज है, अभी है, जैसा है, तो वो टॉपिक कैसी हो जाएगी, कैसे आनंद देगी। और उस वक्त वो आनंद दे न दे, मगर कहीं तो हम मन के शिकंजे से आज़ादी का आनंद ले पाएंगे। ये इंपॉर्टेंट है। आज आपको मनपसंद खाना मिला न मिला, मन के शिकंजे से मुक्त हुए, वह जो खुशी है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वरना झूठ कपट करके हमने प्राप्त कर भी लिया, जो आपको टेस्टी खाना खाना था दूसरों से ज़्यादा प्राप्त कर भी लिया, मगर वो कोई बड़ी उपलब्धि नहीं है। बड़ी उपलब्धि क्या है? आप उस मन से ही मुक्त हो गए जो कंपैरिजन करता है पुराने के साथ, और आज ऐसा हो गया तो बढ़िया होगा, ऐसा नहीं हुआ तो कुछ खास नहीं हुआ। तो ये आदत ही छूट जाए। अध्यात्म का मुख्य हिस्सा कि पास्ट रिकॉर्डिंग का असर वर्तमान पर नहीं होता। हम उपस्थित रहते हैं और जो आ रहा है वो ग्रहण कर रहे हैं। मन बीच में आएगा, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा। चेकर को बिठाओगे आनंद पर कि आता है कि नहीं आता, देखे तो सही, तो देखोगे वो आनंद दिखाई नहीं। चेकर यानी क्या है? चेकर कंपेयर करेगा पुराने के साथ, कंपेयर करेगा तो उसको कहोगे तुम्हारा रोल ही नहीं है। तो ये मन की गुणवत्ता वर्तमान में देख पाए।
सभी को शुभेच्छा। हैपी थॉट्स SIRSHREE द्वारा विशेष संदेश, पुराने मन की नई ट्रेनिंग, खुद को हमेशा खुला कैसे रखें। इस विशेष संदेश में आप सभी का स्वागत है। इस संदेश द्वारा हम जानेंगे कि भूतकाल से मुक्त होकर हमेशा वर्तमान में कैसे रहें, हर क्षण वर्तमान का आनंद कैसे लें, अपने मन की गुणवत्ता कैसे तैयार करें। वर्तमान की शक्ति का रहस्य जानकर नित नए नूतन जीवन का आनंद लेने के लिए आइए इस संदेश को पूरी ग्रहणशीलता के साथ सुने और समझें।
हैपी कितने खोजियों को लगता है आज जोरदार सेशन होगा, हाथ ऊपर करें। ऐसा कुछ नहीं होगा, क्योंकि यहाँ मन को खुश करने थोड़ी आए, क्या भी हो सकता है। कितने लोगों को लगता है आज शशि नई नई बातें बताएंगे, वे हाथ ऊपर करें। ये मन से निकाल दो, क्योंकि यही अध्यात्म का मुख्य हिस्सा है। जो भी सवाल पूछे वो ऐसे ही नहीं पूछे, उसके पीछे टीचिंग्स है। यह अध्यात्म का महत्वपूर्ण हिस्सा है। हिस्सा क्या है? पास्ट रिकॉर्डिंग हमारे वर्तमान में आती है। पास्ट रिकॉर्डिंग, जो अनुभव हमने लिए हैं वे सब मेमोरी में हैं, उनका प्रभाव हमारे वर्तमान पर होता है। इसलिए हमारे वर्तमान में जो नया आ रहा है वह स्लिप हो जाता है, वह छूट जाता है। अब अगर आज आंख बंद करके बिठाया और कहा आप जाओ घर, तो मन क्या बड़बड़ करेगा? ये मन क्योंकि पास्ट रिकॉर्डिंग के अनुसार वर्तमान में देखना चाहता है, इसलिए जो ध्यान करवाया गया उसमें जो नया आया वह आप ले ही नहीं पाए। नया नूतन जो हर क्षण हमारे पास आ रहा है वह स्लिप हो जाता है। अगर आप यह लेसन सीख कर जाएं और इसी सबक के अनुसार दृश्य देखें, टहलें अपने सोसाइटी में, बाजार में, और पास्ट को न आने दें वर्तमान में, तो हर दिन बाजार वही बाजार नहीं होगा, हर दिन वही मोहल्ला वही नहीं होगा, हर दिन वे ही अनुभव वे ही नहीं रहेंगे, क्योंकि आप वर्तमान में कैसे उपस्थित हैं कि पास्ट का असर होने नहीं दे रहे, क्योंकि अब वो फार्मूला नहीं चाहिए। आपने ठान लिया वो फार्मूला आज तक क्या असर कर रही थी कि हम जी ही नहीं पा रहे थे, हम केवल पास्ट जी रहे थे। इंसान को अनुभव मिले, बच्चा अलग-अलग अनुभव लेता रहा, मगर बाद में I know, मुझे सब मालूम है। एक उम्र आ गई, कोई दस साल में कहने लग गया, कोई पंद्रह साल में, कोई बीस साल में, क्योंकि अब सेम रिपीटेशन हो रही है। ऐसा करके इंसान क्या खो रहा है, बोर हो रहा है, उस बोर्डम से पलायन करता है, पलायन करने के लिए कहीं और पहुंच जाता है कल्पना में, या कोई फार्मूला के अनुसार व्यसन करता है, सिगरेट पीता है, शराब पीता है, क्योंकि वर्तमान उसको खल रहा है, क्योंकि वर्तमान में इस वक्त क्या है वैसा ही कुछ है जो बहुत पहले भी हुआ था और हम बहुत बोर हुए थे, वैसा ही वर्तमान वापस आया। मगर ये वर्तमान क्या वैसा ही है जैसा आपने पहले भुगता है? वो वैसा ही नहीं है, मगर मन उसी को वर्तमान में लाकर फार्मूला बना लेगा और उस वक्त क्या किया वही करने लग जाएगा। तो नया जो आ रहा था, क्योंकि पुराना एक्सपीरियंस तब आपकी समझ अलग थी, आज आप अलग हो, आज बहुत कुछ बदल गया है। आज उसको कैसे लेना था जैसे पहली बार सुन रहे हो, जैसे पहली बार एक्सपीरियंस कर रहे हो, तो कैसा अनुभव होगा? ठंड के मौसम को पहली बार अनुभव करो, गर्मी के मौसम को पहली बार अनुभव करो, बारिश के मौसम को पहली बार अनुभव करो। और प्रवचन सुन रहे हो तो पास्ट को लाया ही नहीं बीच में। आज का प्रवचन कैसा होगा? जैसा होगा वैसा होगा, जैसा होगा।
तो अब आज जो आ रहा है वो ले पाओगे, वरना वही स्लिप हो जाएगा, वही छूट जाएगा। और सिर्फ शब्द लेकर थोड़ी हमें जाना है, हम तो वो कन्विक्शन लेकर जाना चाहते हैं जिसकी वजह से हम वैसे जिएंगे, पास्ट रिकॉर्डिंग बीच में न लाते हुए। किसी से मिलेंगे तो कैसे मिलेंगे? वैसे क्या होता है, किसी से मिलते हैं तो उसकी पास्ट रिकॉर्डिंग बीच में आती है, कल इसने ऐसा किया था, परसों वैसा किया था, उसका पास्ट पूरा बीच में आता है और आप वैसे ही व्यवहार करते हो जैसे पास्ट में किया था। अब आपने सोच लिया, कन्विक्शन प्राप्त की कि आज का इंसान जैसा है वैसा हम उसको देखेंगे, तो क्या अनोखापन मिलता है? नहीं मिलता है। मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता। तो पहले ही मन में नहीं कहोगे कल हम मिले थे बहुत अच्छा लगा था, तो आज भी अच्छा लगना चाहिए, निकाल दो मन से। तो आपको कहा ऐसा कुछ नहीं होगा। ये आपको मन को कहना आना चाहिए कि निकाल दो इसको, ऐसा कुछ नहीं होगा, और हो भी जाए, अब ऐसा हो भी जाए। तो आप ओपन हो, आपने एनवलप को खुला रखा है दोनों तरफ से, तब आप छोटी-छोटी बातों में भी आनंद लेना सीख जाओगे। वॉश बेसिन के सामने जाना या गार्डन में घूमने जाना, दोनों का मजा अलग है। गार्डन में हो, वॉश बेसिन के सामने हो, आईना लगा है, कोई है उधर, क्या होने वाला है पता नहीं आपको, मगर पास्ट नहीं है कि यही होता है, वैसे ही दांत घिसते हैं, वैसे ही मुंह धोते हैं, क्या होता है। तो जैसे पहली बार हो रहा है, SIRSHREE प्रवचन दे रहे हैं आपको मन पर, जैसे मन पर हमारी कभी बात ही नहीं हुई है, मन पर हमारी बात ही नहीं हुई है। क्या है ये मन?
अब यह मन हर घटना में, हर स्थान पर आकर आपको बताता है, मेरा ये रोल है, तुम्हें बताना पिछली बार इस जगह पर क्या हुआ था, पिछली बार इस इंसान के साथ क्या हुआ था, आज भी वैसे ही होने वाला है। तो आप उसको कहोगे निकाल दो दिमाग से, और हो भी जाए। तो आप कैसे ओपन रहोगे? अगर आप मन को यह बता पाए, उसको ओपन रख पाए, वरना इस आदत की वजह से उसने कितना बड़ा नुकसान किया है। और ये नई बात आप सीख गए तो आप हर जगह पर कैसे रहोगे? सुबह आंख खुलने से लेकर रात तक आप जो भी अनुभव करोगे, क्योंकि अलग-अलग अनुभव आपको होते हैं, कुछ अच्छी लगने वाली बातें कितनी सारी होती है। बच्चे को देखते हो कितना प्यार आता है, कितना अच्छा लगता है। अब ये जो अच्छा लगा, ये रिकॉर्डिंग हो गया। अब अगली बार भी आप बच्चे से मिलकर वही चाहोगे, किसी और बच्चे से मिले, तो अब ये पहले वाला बच्चा बीच में आएगा। अगर आप ये सब बातें नहीं जानते तो इस नए बच्चे की जो ब्यूटी है वो आप नहीं देख पाओगे। ब्लैक इंसान का बच्चा हो, क्यों उसकी खूबसूरती अलग है। तो आप ओपन हो तो आपका जीवन कैसा होगा? नित्य नया नूतन ऐसा जीवन जीना है। उसके लिए हमें कुछ सीखना है, कुछ तरीका जानना है कि ये मन बीच में क्यों आता है, क्यों मालकियत चाहता है। अगर उसको नहीं लाया तो क्या होगा? उसका रोल ही नहीं बचता, क्योंकि जो भी है आपके सामने वो नया है, पहली बार हो रहा है। हालांकि मन कहेगा ऐसा तो हुआ है पहले भी, ये तो पहले हुआ है, ये तो बात बताई है, मगर फिर आप सुन ही नहीं पाओगे। फिर आज जो मिल रहा है वो स्लिप हो जाता है।
तो ये आदत टूट जाए और इसका मज़ा जब आने लगेगा जीवन में तो आपके अंदर से घोषणा हो सकती है, मुक्ति की घोषणा, कि अब पास्ट से वर्तमान मुक्त हो गया और आता भी है तो सजगता होती है, क्योंकि अब आप एक गुणवत्ता तैयार कर रहे हो अपने मन की। गुणवत्ता, क्वालिटी। आपके लिए क्वालिटी लाइफ क्या है? आपके मन की गुणवत्ता तैयार हो जाए, ऐसी गुणवत्ता जो हमेशा तेज, ताज़ा, फ्रेश देख सकती है, हरदम तेज, ताज़ा, फ्रेश। तेज है यानी जो दो के पार है, फ्रेश है, ताज़ा है, आज है, अभी है, जैसा है, तो वो टॉपिक कैसी हो जाएगी, कैसे आनंद देगी? और उस वक्त वो आनंद दे न दे, मगर कहीं तो हम मन के शिकंजे से आज़ादी का आनंद ले पाएंगे। ये इंपॉर्टेंट है। आज आपको कुछ खाने को मिला न मिला, मनपसंद खाना मिला न मिला, मन के शिकंजे से मुक्त हुए, वह जो खुशी है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वरना झूठ कपट करके हमने प्राप्त कर भी लिया, जो आपको टेस्टी खाना खाना था दूसरों से ज़्यादा प्राप्त कर भी लिया, मगर वो कोई बड़ी उपलब्धि नहीं है। बड़ी उपलब्धि क्या है? आप उस मन से ही मुक्त हो गए जो कंपैरिजन करता है पुराने के साथ, और आज ऐसा हो गया तो बढ़िया होगा, ऐसा नहीं हुआ तो कुछ खास नहीं हुआ। तो ये आदत ही छूट जाए, पुराने रिमाइंडर आज़ादी की याद दिलाए। तो पुराना हमारे जीवन पर क्या असर कर रहा है ये बहुत क्लियर हो जाए। अध्यात्म का मुख्य हिस्सा कि पास्ट रिकॉर्डिंग का असर वर्तमान पर नहीं होता, हम उपस्थित रहते हैं और जो आ रहा है वो ग्रहण कर रहे हैं। मन बीच में आएगा, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा ये क्या टॉपिक है, तुम रहो, कुछ हो कुछ ना हो, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। तुम्हारी उपस्थिति जहां पर भी हो वहां पर आनंद कैसे आता है। चेकर को बिठाओगे आनंद पर क्या आता है कि नहीं आता, देखे तो सही, तो देखोगे वो आनंद दिखाई नहीं। चेकर बैठा है ना, चेकर यानी क्या है? चेकर कंपेयर करेगा, पुराने के साथ कंपेयर करेगा, तो उसको कहोगे तुम्हारा रोल ही नहीं है। तो ये मन की गुणवत्ता वर्तमान में देख पाए, वर्तमान में जो पसीना आए वो पसीना शुद्ध हो। तो कहानी क्या कहती है कि संत रविदास को किसी राजा ने सोने की अंगूठी दी उनकी गरीबी देखकर, और संत रविदास ने उस अंगूठी का इस्तेमाल ही नहीं किया। वो अंगूठी वहीं पड़ी रही जहां राजा रख कर गया था। अगले साल राजा आया और उसने सोचा कि कितने दिन उसके बदल गए रहेंगे, मगर देखा कि अंगूठी वहीं पड़ी थी। तो उसको आश्चर्य हुआ, उसने पूछा संत रविदास से, जो काम में लगा हुआ था, चमड़े का काम, तुमने क्यों नहीं इस्तेमाल किया? मैंने तो सोना दिया आपको, और ये काम करते करते पसीने से लथपथ है और पानी में हाथ गीले हैं, तो पसीना पोंछने के लिए काटने वाला यंत्र जो था चमड़ा काटने का, उसी से ही पसीना पोंछ लिया, जैसे हम कोई पेन से पोंछते हैं, किसी चीज़ से पोंछते हैं। तो वो पोंछते ही क्या हुआ, वो लोहा जो था वो सोने का हो गया, वो लोहा सोने का हो गया। तो राजा को एहसास हुआ, मैं सोने की अंगूठी देखकर सोच रहा था मैं मदद कर रहा हूं, उसका पसीना ही सोना बना देता है चीजों को। क्योंकि सोना कैसा था, सोना कैसा था, उसकी गुणवत्ता क्या थी, गुणवत्ता, क्वालिटी। तो लोग आज व्यायाम करते तो देखे कितना पसीना निकला, रुमाल भी गीला हुआ कि नहीं हुआ, और उसमें कुछ सोने के कण आए क्या? पहले तो ठीक से गीला तो हो। स्टेप बाय स्टेप इंसान को कार्य करना चाहिए कि पसीना हम किस बात के लिए बहा रहे हैं, सत्य के लिए बहा रहे हैं, तनाव में बहा रहे हैं, पसीने की गुणवत्ता, ऐसा पसीना बहाओ जिससे प्यास बढ़े, सत्य की प्यास बढ़े, वो क्वालिटी लाओ। उस क्वालिटी के लिए जो मनोशरीर यंत्र मिला है, इसकी गुणवत्ता ये हम लेकर जाएंगे। तो कबीर ने जैसे अपने शब्दों में कहा, जीनी जीनी बीनी चदरिया, जीनी जीनी बीनी चदरिया, जैसी दीनी वैसी दीनी चदरिया। यानी ईश्वर से जो शरीर मिला उसको हमने वैसा का वैसा ही लौटाया। और लौटाया तो ऐसा नहीं कि कभी इस्तेमाल ही नहीं किया, पहनने के बावजूद भी हमने उसे वैसा का वैसा ही रखा। वरना जैसे बताया था, किसी ने इंटरनेट पर अपना कोट बेचने के लिए विज्ञापन दिया कि शादी का कोट बेचना है, एकदम गुड क्वालिटी, सिर्फ एक ही बार पहना गया है, वो भी गलती से। तो बिना पहने क्वालिटी रखना कोई बड़ी बात नहीं है। पहनकर आप पहनकर जब उसे वैसा का वैसा ही रखते हो, यानी दाग लगने नहीं देते, यही मन की ट्रेनिंग है। और इस ट्रेनिंग में आपको अपना लक्ष्य पकड़ में आ जाए। आपका लक्ष्य, लक्ष्य क्या है और लक्ष्य कहीं और है जो हमें जाकर पाना है, ये हमें समझना है। इसको ऐसे समझो कि एक कहानी में एक राज्य में जो मुखिया है उसको राजा की तरफ से किसी फंक्शन में कप अवार्ड मिला था, ट्रॉफी, ट्रॉफी अवार्ड मिला था। तो वो जो मुखिया है अगले साल वही उत्सव करने जा रहा है जिस उत्सव के लिए उसे ट्रॉफी मिली थी। तो अब वो उत्सव करने जा रहा है फिर से एक बार। तो गया है कुछ चीज़ें कलेक्ट करने के लिए, किसी से बातचीत कर रहा है, उसका बेटा भी साथ में है। उसके बेटे को धुंधला दिखाई देता है, उसको पानी से आंखें धोनी पड़ती है तब थोड़ा ठीक दिखता है। तो बेटा है साथ में, पिताजी गया है और बातचीत चल रही है जहाँ खरीदारी कर रहा है सेठ जी मुखिया। तो बातचीत में वो बताता है कि मुझे ट्रॉफी मिली थी, राजा ने मुझे ट्रॉफी दी थी। तो सामने वाला कहता है ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसी ट्रॉफी मिलती नहीं किसी को। बोलता मिली है, मैं मंगा लेता हूँ, तुमको दिखाता हूँ।
तो बेटे को कहता है जाके ट्रॉफी लेकर आ। अब बेटा घर आया है। अब नौकर ने क्या किया है, कुछ साफ सफाई की है। ये लड़का आया है पिताजी की बात सुनकर, लड़का आया है ट्रॉफी लेने के लिए कि स्टोर रूम में जाकर देखना, इस कबर्ड में देखना, ट्रॉफी रहेगी। और पीछे नौकर ने क्या किया है, कुछ साफ सफाई में वो ट्रॉफी निकालकर साफ करके टेबल पर रखी है और वो अपना काम करके चला गया। अब बेटा आया, उसने देखा टेबल पर ट्रॉफी पड़ी है, मगर उसने अभी देखी नहीं है ट्रॉफी कभी। कौन सी ट्रॉफी की बात कर रहे थे पिताजी, उसको मालूम है मुझे स्टोर रूम में जाकर देखना है, कबर्ड में जाकर देखना है, मगर आंख धोनी है। तो वो चीज़ कैसी है, वो बोलता है ये आंख धोने के लिए अच्छा यंत्र है, पानी भरता है, आंख डालकर धोता है, पानी भरता है, आंख डालकर धोता है। आप जानते ना आई वॉशर होता है, पानी भर के आंख के ऊपर रखते और आंख खोलते अंदर पानी में। तभी वो ट्रॉफी लेकर आंख धो रहा है और ट्रॉफी ढूंढ रहा है। अब स्टोर रूम में भी गया है, दिखाई नहीं, ट्रॉफी मिली ही नहीं, बहुत ढूंढा, परेशान हो गया, शायद धुंधला दिख रहा है। वापस जाके आंख धोता है, फिर आके ढूंढता है, फिर कबर्ड में ढूंढता है, नहीं दिखता है, फिर जाके आंख धोता है। पूरी देर ट्रॉफी हाथ में है, पूरी देर, जितनी देर वो ढूंढ रहा है ट्रॉफी हाथ में है, और वापस गया है पिताजी के पास, ट्रॉफी हाथ में ही है। <laughs> और जाकर वो खड़ा हो गया, बोलता मिली नहीं, ट्रॉफी मिली नहीं। अब पिताजी देख रहे हैं ये तो उसके पास ही है, वो तो लेकर ही आया है और कह रहा है कि नहीं मिली। तो जैसे पिताजी को दिख रहा था बहुत क्लियर, बेटा निराश है, उदास है, मैंने बहुत ढूंढा नहीं मिला। वैसे ही गुरु भी देखते हैं कि पर्सन बोल रहा है मुझे अनुभव नहीं मिल रहा, <laughs> मुझे खुशी नहीं है, क्या करूं, मन को चैन नहीं है। तो उसको क्या बताएंगे तब, क्योंकि बीच में आया है ये मन, पास्ट रिकॉर्डिंग के अनुसार देखने वाला मन।
ये मन था इसलिए चीज हाथ में होते हुए भी इंसान ढूंढ रहा था और जो वर्तमान में आनंद था वो ले नहीं पाया। कहानी में तो साफ-साफ दिखा कि ट्रॉफी फिजिकल थी ना, दिखती है, मगर ये अनुभव जिसकी वजह से आप जिंदा महसूस करते हो, सांस चल रही है इस वक्त भी आपकी, मैं ट्रॉफी जैसी महत्वपूर्ण लगती है क्या? देखो दो सेकंड, पूछो ये सांस मुझे इतनी इंपॉर्टेंट लगती है क्या? आंख बंद करके सांस कैसे चल रही है, क्यों चल रही है, क्या है जिस वजह से चल रही है, देखो। ये नहीं चलेगी तो क्या होगा? इतनी मूल्यवान चीज लेकर घूम रहे हो, कभी लगा था? इसी से ही जिंदा थे। सभी धीरे धीरे आंख खोलें। वर्तमान में सांस की दौलत मिलने की खुशी हो रही है। <laughs> कीमती चीज लेकर चल रहे, मगर मन कैसे देखेगा? पास्ट मेमोरी क्या है सांस के साथ या सास के साथ या बहू के साथ? पास्ट मेमोरी बीच में आएगी। नई बहू देख नहीं पाओगे, नया बॉस देख नहीं पाओगे। आज का बॉस, आज का पड़ोसी। तो ये ट्रेनिंग है, लक्ष्य लेकर ही घूम रहे हैं, निर्गुण निराकार लक्ष्य लेकर ही घूम रहे, मगर इंसान को मालूम नहीं है, क्योंकि मन का पर्दा है। मन का पर्दा है यानी मन की जो वृत्ति है वो खींच लेती है। यानी आपके न चाहते हुए भी मन आके बड़बड़ करता है, न चाहते हुए भी। ये क्यों हुआ? अभी अगर आपको बाहर भेजा जाए, बाहर सब जाकर देखो, पूरा परिसर देख कर आओ, तो ये मेरे को मालूम है, अगर ये बातें नहीं सुनी है, मगर अभी जाओगे तो कैसे देख कर आओगे कि आप पहली बार देख रहे हो, मगर मन पुरानी आदत के अनुसार आएगा। ये दर्शन करना है, ये दर्शन करना सिखाना है। अध्यात्म में मतलब नसीहतें नसीहतें देकर छोड़ दिया ऐसा नहीं, उसका दर्शन करवाया जाए। मनन आश्रम बनने का पर्पस क्या है? लोग रहें और कंटिन्यूअस दर्शन करें।
मन का भी दर्शन हो जाए, पूरा हो जाए, ताकि आगे जब वो आएगा बड़बड़ करने, आप कहोगे निकाल दो मन से, दिमाग से निकाल दो उसका। अब जो है वैसा तेज ताज़ा फ्रेश, उसका ही मैं आनंद लेने वाला हूँ। ट्रॉफी के एग्जाम्पल के साथ आपको जो एग्जाम्पल बताया, मुखिया का बेटा पूरे वक्त ट्रॉफी लेकर घूम रहा था, तो अनुभव के साथ ही आप उठ रहे हो, चल रहे हो। जब भी डाउट आए अपनी सांस पर ध्यान देना, कितनी कीमती चीज़ लेकर आप घूम रहे हो, इसकी कीमत भूल गए तो दुखी महसूस करते खुद को, तो फिर से अमीर हो जाओगे जब भी सत्य याद करोगे। ये कुछ बातें थी जो आज आपको बतानी थी। यहाँ आकर जो सेवा का मौका दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Happy thoughts.
Sirshree द्वारा दिया गया यह संदेश Tejgyan का केवल परिचय मात्र है, Tejgyan नहीं। Tejgyan Sirshree महा आसमानी परम ज्ञान शिविर में प्रदान करते हैं। इसका असली आनंद आप शिविर में भाग लेकर ले सकते हैं। Sirshree की शिक्षाओं पर आधारित ऑनलाइन महा आसमानी परम ज्ञान शिविर। यह ऑनलाइन शिविर तीन भागों में लिया जाएगा। बुनियादी सत्य शिविर 12 और 13 फरवरी 2022, ब्राइट रिस्पॉन्सिबिलिटी शिविर 27 फरवरी, महा आसमानी शिविर 5 और 6 मार्च। इन शिविरों का लाभ लेने के लिए आज ही अपना रजिस्ट्रेशन करें। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें। Tejgyan फाउंडेशन द्वारा आयोजित Sirshree को लाइव सुनने का सुनहरा मौका। Sirshree द्वारा विशेष संदेश, जीवन का जादू और जीने की शक्ति, कैसे करें भविष्य की चिंता को hello, hi, bye bye. Happy worry free life, one day at a time. रविवार 23 जनवरी 2022 दोपहर एक से तीन बजकर तीस मिनट। रजिस्ट्रेशन और अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।